हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। तो आपको बता दें, आज हम करेंगे जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग का एक इंपॉर्टेंट चैप्टर। यहाँ पे आपको बता दूं, अगर आप एसएससी के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर अगर आप लोग CSAT की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप Jkssb की तैयारी कर रहे हैं, तो ये एक क्वेश्चन आपको पेपर में जरूर दिखेगा। आमतौर पे ये इजी टू मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस होते हैं, हर एक बच्चा इसको अटेम्प्ट करके सॉल्व कर लेता है। लेकिन एग्जामिनर ये क्वेश्चन फिर एग्जाम में डालता क्यों है? एग्जामिनर का एक ही मोटिव होता है कि वो जितना ज्यादा आप लोगों का इस क्वेश्चन पे टाइम वेस्ट करवा सके उसकी कोशिश यहाँ पे करता है। आज हम यहाँ पे दो चीजें सीखेंगे, एक तो हम लोग पढ़ेंगे सिंबॉलिक ऑपरेशंस के बारे में, दूसरा हम लोग सीखेंगे कि कैसे हम लोग अपना टाइम कम इसमें वेस्ट करके इस चीजों को ज्यादा अच्छे से कर सकते हैं। तो आज ये मैराथन लेक्चर होगा। आप लोगों को इस लेक्चर में मैं 10 से 15 क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगा, पूरा एक मेथड बताऊंगा किस तरीके के कितनी टाइप्स के क्वेश्चंस यहाँ पे आपको पेपर में देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा जो बच्चे हमारी TRIPLE S की ऐप पे है, तो आपको हमारे जो ऐप पे Complete Course है वहां पे मैं अलग से इसके लिए एक प्रैक्टिस सेट जो है वो दे दूंगा। दो मिलेंगे, एक आपको टेस्ट की फॉर्म में मिलेगा, एक मैं आपको पीडीएफ की फॉर्म में प्रोवाइड कर दूंगा, ताकि आप लोग चीजों को प्रैक्टिस करते रहें। वीडियो शुरू करने से पहले हम एक बार नजर डाल देते हैं यहाँ पे सिलेबस के ऊपर। तो देखो, सिलेबस की अगर मैं बात करूं, क्वांट के हम लोगों ने, मैंने आपको कहा था profit loss, discount, partnership business एक साथ करेंगे, उसके बाद हम रीजनिंग पे जाएंगे। आ, तो ये सब टॉपिक्स हम लोगों ने कर लिए हैं। अब हम लोग आज बात करेंगे सिंबॉलिक ऑपरेशंस के ऊपर। ये सेकंड यूनिट का पहला चैप्टर है, बहुत ईजी है ये पूरा का पूरा जो सेकंड यूनिट है, इसमें आप लोग आसानी से स्कोर कर सकते हैं। तो आज सिंबॉलिक ऑपरेशंस करेंगे, कल ही आप लोगों को ट्रेंड्स पे लेक्चर मिल जाएगा, फिर अगले दिन स्पेस ओरिएंटेशन पे, और ये मैक्सिमम लेक्चर्स ऐसे हैं जो सिंगल लेक्चर में ही आपका कंप्लीट कर देगा। ठीक है, तो आज हम लोग यहाँ पे रीजनिंग करेंगे। ये बहुत दोनों इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, जो सेक्शंस हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर आप एसएससी की बात करो या फिर Jkssb की बात करो, ये काफी ज्यादा वेटेज आप लोगों की रखते हैं। और ये रहा आप लोगों के सामने एक अपडेटेड Mock Test शेड्यूल। बहुत सारे बच्चों ने हमें कहा था कि उनको टेस्ट चाहिए, तो आप लोगों को बता दूं हम लोगों ने अभी तक ये टेस्ट जो है वो कंप्लीट कर लिए हैं। अब आप लोगों का नेक्स्ट टेस्ट जो है वो 25 तारीख को होगा। अगर आप लोग हमारे कोई भी कोर्स लेना चाहते हैं तो रिपब्लिक डे का एक स्पेशल ऑफर आप लोगों के लिए है। आप लोग कोड यूज करिए इंडिया, और आप लोगों को डिस्काउंट जो है वो और मिल जाएगा। ऑलरेडी जो कोर्स 400-500 रुपए के हैं वो और सस्ते आप लोगों को मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को बिना ज्यादा टाइम वेस्ट किए। और अगर आप लोग ये सारी चीजें चाहते हैं एक ही जगह पे, तो आप लोग VLW पंचायत सेक्रेटरी का कोर्स ले सकते हैं, वहां पे आपको ये चीजें मिल जाएंगी। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। देखो, सबसे पहली चीज आप लोगों को पता होनी चाहिए सिंबॉलिक ऑपरेशंस होते क्या हैं।
बहुत सारे बच्चे इस वर्ड से ही समझ चुके होंगे कि ये चैप्टर में है क्या। देखो, एक तो हम लोगों ने पहले एक ऐसी चीज पढ़ी थी, वो थी मैथमेटिकल ऑपरेशंस। उसमें मैथ्स के क्वेश्चंस को थोड़ा किया जाता है। सिंबॉलिक ऑपरेशंस में आप लोगों की दो चीजें जो हैं यूज होती हैं। पहली चीज क्या है? पहली चीज आती है यहाँ पे जो एग्जामिनर जिसमें कंफ्यूज करने की कोशिश करता है, वो आ जाती है आपकी कॉमन सेंस। ठीक है, ये किसी बुक में आपको नहीं मिलता जिस तरीके से मैं आपको रीजनिंग करवाता हूँ, बट मेरी पढ़ाई हुई रीजनिंग आपको बहुत इफेक्टिव होगी। आप इस चैप्टर के बाद कहीं से भी क्वेश्चंस को लगा लेना, आपके सारे क्वेश्चंस बन जाएंगे। दूसरी चीज जो सबसे ज्यादा यूज होती है वो होती है बॉडमास। अब बचपन में थर्ड फोर्थ क्लास में बॉडमास शुरू होता है। बॉडमास होता क्या है? बी स्टैंड्स फॉर ब्रैकेट। ठीक है, आप लोगों ने ब्रैकेट देखी होंगी इस तरीके से कभी बचपन में क्वेश्चन जब सॉल्व किए होंगे। ओ स्टैंड्स फॉर ऑफ, यानी कि जिसको मल्टीप्लीकेशन ही कहते हैं इनडायरेक्ट अगर हम बात करें। डी स्टैंड्स फॉर डिवीजन, या फिर अगर मैं डिवाइड लिखूं यहां पे। एम स्टैंड्स फॉर मल्टीप्लीकेशन, ठीक है। इसके अलावा ए स्टैंड्स फॉर एडिशन और एस स्टैंड्स फॉर सब्ट्रैक्शन। ये इस सीक्वेंस में जब भी आपको ये बेसिकली अगर मैं बात करूं, ये बॉडमास आपको आमतौर पे यूज करते हैं आप लोग सिंप्लीफिकेशन में, लेकिन सिंबॉलिक ऑपरेशन में किस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं वो हम लोग देखेंगे आज की डेट में। सिंबॉलिक ऑपरेशन का आप क्या मतलब है? देखो, अब होता क्या है, ऑपरेशंस आपके यही होते हैं। ऑपरेशंस या तो आपका एडिशन होगा, मल्टीप्लीकेशन होगा, डिवीजन होगा, सब्ट्रैक्शन होगा, ब्रैकेट की फॉर्म में होगा। ऑपरेशंस आपके ये सब आ जाते हैं। अब सिंबॉलिक का क्या मतलब? अब सिंबॉलिक का मतलब आता है कि ये आपको किसी ना किसी सिंबल में गिवन होंगे। अब सिंबल किस तरीके से हो सकता है? सिंबल आपका कोई भी हो सकता है। कई बार वो ग्रेटर देन की फॉर्म में आपको बोल देगा, जो ग्रेटर देन का साइन है वो उसका रिप्रेजेंट करता है एडिशन को, लेस देन को रिप्रेजेंट करता है मल्टीप्लाई को। हो सकता है आपको दे दिया जाएगी जो प्लस का साइन है वो रिप्रेजेंट करता है माइनस को, और जो डिवीजन का साइन है हो सकता है वो आपका रिप्रेजेंट करता है और यहाँ पे डिवीजन को ही। इस तरीके से आपको बहुत सारी जो है सिंबल दे दिए जाएंगे कंफ्यूज करने के लिए, और बोला जाएगा कि ये ये है, और आपको एक इक्वेशन दे दी जाएगी और उसको बोला जाता है यहाँ पे सॉल्व करो। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक क्वेश्चन यहाँ पे बता देता हूं। आपको लिखा होगा पेपर में, जो टाइप वन आती है, जो मोस्ट कॉमन टाइप आती है पेपर में, वहां पे आपको लिखा होगा इफ माइनस डिनोट्स एडिशन, ठीक है। इफ उसके अलावा मान लीजिए आपको दिया होगा प्लस डिनोट्स सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लाई का साइन जो सिंबल है वो डिनोट कर रहा है आपका यहां पे डिवीजन, और मान लीजिए जो आपका डिवीजन का सिंबल है वो डिनोट कर रहा है आपका यहां पे मल्टीप्लीकेशन।
ठीक है, इस तरीके से आपको दिया जाएगा। और साथ ही साथ आपको यहाँ पे जो क्वेश्चन की फॉर्म में है वो ये दिया जाता है seven minus ten into five divided by six plus four is equal to dash. Option में आपको गिवन हो जाएगा तीन, बारह, पंद्रह, नौ। इस तरीके से जो है क्वेश्चन बनता है। देखो मैं आपको जो स्टेप बताऊंगा आप लोगों को वही स्टेप्स को फॉलो करना है। तीन स्टेप होते हैं, ज्यादा इसमें डिफिकल्ट नहीं होता है गलती करने के चांसेस। अब एग्जामिनर ये क्वेश्चन क्यों सेट करेगा, अब आप लोगों को भी दिमाग में आएगा कि अगर ये इतना ईजी है तो एग्जामिनर क्यों डालता है। मैंने आपको एक चीज स्टार्टिंग में बताई क्यों डालता है एग्जामिनर। एग्जामिनर चाहता है आपका टाइम वेस्ट करवाना। अब टाइम वेस्ट क्यों करवाएगा, वो कैसे करवाएगा, अब मैं आपको बताता हूं, ध्यान से देखिएगा। बहुत बार क्या होता है, हम लोग जब इस तरीके से क्वेश्चन आता है हम लोग इसी क्वेश्चन को लिखना शुरू कर देते हैं। स्टेप वन मैं अब आपको जो, जो तीन स्टेप बेसिक सिखाऊंगा उसको आप लोग नोट करना। देखो आमतौर पे बहुत सारे चैनल्स पे बहुत सारे लोग आपको ना शॉर्टकट मेथड बताएंगे, लेकिन मैं इन क्वेश्चंस पे शॉर्टकट मेथड्स को अवॉइड करता हूँ। रीजन क्या है, शॉर्टकट से आप लोग ये क्वेश्चन दस से पंद्रह सेकंड में करोगे, जिसमें गलती होने के चांसेस आपके सेवेंटी थर्टी रहते हैं। हो सकता है सेवेंटी परसेंट आप सही आंसर निकालो, थर्टी परसेंट आपके चांसेस होते हैं कि एक आधी चीज गलत हो जाएगी और गलत हो जाएगा जब आप शॉर्टकट्स के थ्रू जाते हो। मैं आपको बताऊंगा उसमें हो सकता है आपको बीस से तीस सेकंड लग जाए, लेकिन जो रेशियो होगा वो नाइन्टी फाइव फाइव हो जाता है। आपके गलत होने के चांसेस फाइव का भी बहुत ज्यादा बोल रहा हूं, बहुत कम चांसेस हो जाते हैं। अब स्टेप वन में क्या होता है, स्टेप वन में हमें क्या करना है, स्टेप वन में जो भी हमें सिंबल्स गिवन है हमें उसको लिख लेना है। किस तरीके से, उस तरीके से कि हमें समझ आ जाए। अब जैसे कि क्या कहा गया है, जो माइनस है वो रिप्रेजेंट कर रहा है एडिशन, प्लस हमारा रिप्रेजेंट कर रहा है सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लाई का साइन हमारा रिप्रेजेंट कर रहा है डिवीजन को, और डिवीजन जो है वो डिवाइड जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा है हमारा मल्टीप्लीकेशन। सबसे पहला स्टेप क्या है, जो कोई भी आपको पेपर में रफ शीट मिलेगी आप लोगों को इस तरीके से लिख देना है। हार्डली कितने सेकंड लगेंगे, दो से तीन सेकंड लगेंगे आपको ये डेटा यहाँ पे इस तरीके से करने में। ठीक, दूसरी चीज, आपको जो ये इक्वेशन सीबीटी एग्जाम्स हैं तो आपको स्क्रीन में दिखेगी, इसको एज इट इज उतारना है स्टेप टू में अपने शीट पे, रफ शीट पे। स्टेप टू में इसको एज इट इज उतारना है। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद मैं एक ये साइन देखूंगा और मैं यहां देखूंगा और इसको इक्वेशन को ऐसे लिख दूंगा। देखो ये मैं एरो वगैरह आपको समझाने के लिए कर रहा हूं, पेपर में एरो वगैरह बनाने की जरूरत नहीं है। मल्टीप्लाई क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, डिवीजन कर रहा है, डिवीजन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, मल्टीप्लीकेशन कर रहा है, प्लस क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, माइनस रिप्रेजेंट कर रहा है। जब एक बार हम लोगों ने ये यहां तक बना दिया तो ये हमारा बेसिक सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन बन गया। बेसिक सिंप्लीफिकेशन में मैक्सिमम केसेस में हमें क्या यूज करने को देखने को मिलते हैं, जो ऑपरेशन है वो है बॉडमास। अब हमें क्या करना है, अभी के लिए समझाने के लिए इसी अप्रोच में करना है। स्टेप वन में क्या करना है, इसको ब्रेक करके करोगे बहुत गलती होने के चांसेस कम हो जाते हैं। सबसे पहला चीज क्या होती है यहाँ पे, सबसे पहली चीज, अब ब्रैकेट और ऑफ है नहीं, डिवीजन होगी। डिवीजन यहाँ पे ये है टेन डिवाइडेड बाय फाइव, इसको क्या लिख सकता हूं टू, ठीक है, टेन डिवाइडेड बाय फाइव टू आ जाएगा, seven plus two multiply by six minus four. Step two में क्या होगा, देखो मल्टीप्लीकेशन होगी, यहां पे है मल्टीप्लाई कर दो, बारह लिख दो, बहुत कम होगा गलत होने के चांसेस अगर आप इसको स्टेप वाइज करना शुरू कर दोगे। बारह प्लस नौ, सॉरी सात, उन्नीस माइनस चार, पंद्रह यहाँ पे आंसर। ठीक है, जो बेसिक चीज समझानी थी, ये पूरा चैप्टर जो समझाना था यहाँ पे खत्म हो गया। अब मैं आपको करवाऊंगा क्वेश्चंस, उसमें आप लोग बहुत सारी चीजें सीखोगे। ठीक है, ये जो बेसिक स्टेप्स थे मैंने आप लोगों को जो समझाए हैं, इसको ध्यान रखना और इसी अप्रोच से देखना हम लोग सारे क्वेश्चंस करेंगे। टाइम मैक्सिमम टू मैक्सिमम आपके 40 सेकंड हो जाएंगे पेपर में, 30 सेकंड आपको ज्यादा से ज्यादा यहाँ पे लग जाएंगे। अब क्या पहली चीज क्या बोली है, देखो, इफ प्लस मींस माइनस, क्या बताया मैंने पहले स्टेप में क्या करना है, हम लोग वैसे ही चीजों को लिख देंगे। माइनस मतलब मल्टीप्लाई, डिवीजन का मतलब यहां पे लिखा गया है प्लस, और मल्टीप्लाई का मतलब लिखा गया है डिवीजन। ये जो स्टेप्स है ना हम लोगों को यहां पे लिख दिए। दूसरे स्टेप में मैंने आपको क्या बताया था, हमें क्या करना है, हमें जो क्वेश्चन में गिनना है। अब कई बार बच्चे क्या करते हैं, जल्दबाजी में क्या करते हैं, इसी को सीधा यहाँ पे करना शुरू कर देते हैं, यहीं पे मल्टीप्लाई को डिवाइड कर देंगे। हम लोग क्या करेंगे, हम लोग बिल्कुल एक सीक्वेंस में चीजों को चलाएंगे। मैंने सबसे पहले क्या किया, मैंने सबसे पहले आप लोगों के सामने इसी इक्वेशन को लिख दिया। ठीक है, अब स्टेप टू में क्या होगा, स्टेप टू में मेरे को ये चेंज करना है, मल्टीप्लीकेशन को चेंज करना है। किसमें क्या कहा गया, मल्टीप्लीकेशन क्या होगी, डिवीजन होगी बाय फाइव, डिवीजन किसमें होगी, प्लस में होगी थ्री, माइनस किसमें चेंज होगा, मल्टीप्लीकेशन में चेंज होगा टू, प्लस किसमें चेंज होगा, माइनस में चेंज होगा थ्री। यहां तक लिख दिया। अब आ गया हमारा बेसिक बॉडमास। ये मैं लिख रहा हूं, पेपर में लिखने की जरूरत नहीं है, जब आप लोगों को मैं प्रैक्टिस शीट दूंगा आप लोगों को भी इतनी तैयारी हो जाएगी। ये ज्यादा टाइम लगेगा ऐसे लिखोगे एक एक चीज को तो। अब सबसे पहली चीज पता है डिवीजन होगी, दस को डिवाइड किया पांच से, क्या आया दो। मैं इसको एज इट इज लिख दूंगा, ठीक है, पूरी इक्वेशन साथ साथ चलाएंगे, गलती नहीं होगी। कई बच्चे क्या करते हैं, दिमाग में ही सारी कैलकुलेशन कर देते हैं, उसमें एक आधा स्टेप गलत हो जाता है, पूरा क्वेश्चन गलत हो जाता है। अब दूसरी चीज क्या, मल्टीप्लीकेशन, थ्री इंटू टू सिक्स, अब छह दो आठ माइनस तीन क्या आएगा, पांच। ऑप्शन है, बिल्कुल है आंसर। समझ आया? ये आपका सिंबॉलिक ऑपरेशन है। सिंबॉलिक ऑपरेशन में तीन तरीके के क्वेश्चंस बनते हैं, तीनों आज हम डिस्कस करेंगे। ये तो आ गया पहला टाइप, बेसिक टाइप, जो आपको ज्यादातर पेपर में देखने को मिलता है। टाइप टू पे आ जाते हैं। अब यहां पे क्या कहा गया है, देखो, अब इसमें कहा गया है ए को रिप्रेजेंट किया गया है एडिशन के साथ, बी को रिप्रेजेंट किया गया है माइनस के साथ, सी को रिप्रेजेंट किया गया है मल्टीप्लाई के साथ, और डी को रिप्रेजेंट किया गया है यहां पे आपका, सॉरी किसके साथ, आपका डिवीजन के साथ। ये हमने लिख दिया एज इट इज। अब हम लोग क्या करेंगे, इक्वेशन उठा के लिखेंगे सिक्स बी सिक्सटीन डी फोर। ठीक, अब सी को क्या कहा गया है, सी क्या है हमारा मल्टीप्लीकेशन है, ए क्या है, ए हमारा एडिशन है, बी क्या है, बी हमारा सब्ट्रैक्शन है, और डी क्या है, डी हमारा डिवीजन है। यहां तक इक्वेशन बना दी, फिर सिर्फ सिंप्लीफिकेशन का पेपर में ये क्वेश्चन रह गया, इसमें ज्यादा इसमें आपका टाइम नहीं जाएगा। अब सबसे पहली चीज 16 डिवाइडेड बाय 4 क्या आएगा, 4।
मैं इसको एज इट इज लिख दूंगा। देखो ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, हम इसको अगर इस तरीके से भी करेंगे ना ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। अब हाँ, 18 इंटू फोर्टीन। अब आप लोगों में जिन बच्चों ने पुरानी क्लासेस नहीं देखी है, मैंने आपको एक शॉर्टकट मेथड सिखाया है मल्टीप्लीकेशन का, वो देख के आओ। प्रॉफिट लॉस में मैंने उसको सिखाया था। आठ चार बत्तीस, चार एक आठ, आठ चार बारह, तीन पंद्रह, एक, और ये आ गया two fifty two. Two fifty two plus six minus four, two fifty eight minus four, क्या बचा टू फिफ्टी फोर। क्लियर है यहां तक? यही ये चैप्टर है, बहुत इजी है। जल्दबाजी में जाओगे हो सकता है दस सेकंड में क्वेश्चन निकाल दो, हो सकता है एट्टी परसेंट चांसेस है कि सही हो, बट कई बार क्या होता है एग्जाम में जब प्रेशर होता है, बहुत सारी चीजें चल रही होती है मिक्स, तो गलती होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। आराम से सीक्वेंस में करोगे गलती बहुत कम चांसेस होंगे कि गलती होगी। ठीक है, टाइप थर्ड पे आ जाते हैं। अब इसमें क्या कहा गया है इसको एक बार देख लेते हैं। अब इसमें कहा गया है ए का मतलब है मल्टीप्लिकेशन, बी का मतलब है डिवीजन और सी का मतलब है minus, and D means addition. ठीक है, यही ऑपरेशंस हैं, यही ऑपरेशंस आपको हर जगह देखने को मिलेंगे। अब इसमें क्या कहा गया है, इक्वेशन पहले लिख देते हैं, four D sixteen A five B eight C five. ठीक, अब चेंज करना है हमें। डी क्या रिप्रेजेंट कर रहा है एडिशन को, ए क्या कर रहा है मल्टीप्लीकेशन को, बी कर रहा है हमारा यहाँ पे डिवीजन को, और सी क्या कर रहा है माइनस पांच। अब यहाँ पे एक चीज देखो, अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे बहुत, बहुत सारे बच्चे ना फाइव डिवाइडेड बाई एट करके ना डेसिमल में लिखने की कोशिश करेंगे, जरूरी नहीं है हमें इसको करना है इस तरीके से। इंटू फाइव डिवीजन है, अपॉन में आ जाएगा। क्लियर। अब मल्टीप्लीकेशन दूसरा स्टेप है, कैंसिल आउट कर दो, पांच दो दस प्लस चार माइनस पांच, चौदह माइनस पांच, क्या आएगा आंसर? No answer. समझ आया? बिल्कुल बेसिक अप्रोच है, बेसिक टाइप है, पहली टाइप है। यहां तक आई होप किसी को कंफ्यूजन नहीं हुई होगी। ठीक है, यहां तक क्लियर है। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं एक बार। अब हाँ, ये क्वेश्चन आती है हमारी टाइप सेकंड, जो कि थोड़ा सा ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग होती है। अब होता क्या है, आपको इसी तरीके से क्वेश्चन दे दिए जाएंगे कि जो आपका प्लस है वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, माइनस को, डिवीजन जो है वो आपका रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पे एडिशन को, माइनस जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा है आपका मल्टीप्लीकेशन को, और मल्टीप्लीकेशन जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा है आपका डिवीजन को। ठीक है, ये आपका यहाँ पे गिवन है। अब क्या कहा गया है, ध्यान से इसको पढ़ो। अब ये कहा गया है which of the following equation is correct. अब यहां पे देखो क्या कहा गया। अब यहां पे आपको बोला भैया बताओ कौन सी ऐसी इक्वेशन है जो सही है। ट्रेडिशनली मैंने एक आप लोगों को, अगर आप पहले से क्लासेस को देखते हैं, मैंने आपको कहा जब भी इस तरह के क्वेश्चन आते हैं हम इस इस सीक्वेंस में चेक करना शुरू करते हैं चीजों को। ठीक, अब इस सीक्वेंस में चीजों को चेक करेंगे, हो सकता है कई बार ऑप्शन ए में आपको आंसर मिल जाएगा, हो सकता है कई बार आपको डी में ही ऑप्शन मिल जाए, लेकिन इस तरीके के केसेस में जब एग्जामिनर डालता है मैक्सिमम केसेस में सी और डी में आपको पेपर में आंसर मिलेगा। ज्यादातर केसेस में सी ऑप्शन आपको सही दिखता है। ठीक है, तो यहां पे आ जाते हैं। अब क्या कहा गया, पहले इस इक्वेशन को बना लेते हैं एक बार। 112 into forty four minus twelve plus ten, ये कहा गया है किसके बराबर होगा, फोर्टी सिक्स के बराबर। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे सिंबल्स को चेंज करना है। मल्टीप्लाई क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, मल्टीप्लाई रिप्रेजेंट कर रहा है डिवीजन को, माइनस रिप्रेजेंट कर रहा है हमारा मल्टीप्लाई को, प्लस क्या रिप्रेजेंट कर रहा है माइनस को। अब इसको बना दो इस तरीके से, माइनस टेन। चेक करो कि ये क्या इसके बराबर होता है। चार से काट के देखते हैं, ग्यारह, फोर टू ज़ा एट और यहाँ पे आ गया बत्तीस आठ। देखो यहाँ पे एक चीज मुझे दिख रही है कि डिनोमिनेटर में ग्यारह है, ठीक, और यहाँ पे आप लोग प्लस माइनस कर लोगे फोर्टी सिक्स तो आपको भैया नहीं देके जाएगा, ठीक है। कोई डेसिमल में वैल्यू आएगी इसको करके, यानी कि ये तो आपका आंसर नहीं है। नेक्स्ट पे आओ, नेक्स्ट क्या होगा, सी ऑप्शन को देखते हैं। सी में क्या कहा गया है, fifty six plus twelve multiply by thirty four minus twelve, ये कहा गया है। अब प्लस क्या रिप्रेजेंट कर रहा है हमारा, प्लस रिप्रेजेंट कर रहा है माइनस को, मल्टीप्लाई क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, मल्टीप्लाई रिप्रेजेंट कर रहा है डिवीजन को, और माइनस क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, वो कर रहा है हमारा मल्टीप्लीकेशन को। ये हमारी एक इक्वेशन बन गई। अब इसको करेंगे जब हम आगे सॉल्व, माइनस बारह अपॉन थर्टी फोर कर लेते हैं इंटू बारह। अब इसको करेंगे अगर हम आगे कैंसिल आउट, मुझे वापस से यहाँ पे जो इक्वेशन है ना वो सत्रह देखने को मिल रहा है डिनोमिनेटर में, और मुझे नहीं लगता कि ये आपको यहाँ तक पहुंचाएगा। पहली चीज क्यों, क्योंकि बारह बारह एक सौ चौतालीस करोगे फिफ्टी सिक्स और एक सौ दो तो ये नहीं आ रहा। ये कॉमन सेंस से भी आप इन चीजों को ना एलिमिनेट कर सकते हो, जरूरी नहीं आपको हर एक इक्वेशन को निकालना है पेपर में बैठ के। तीसरे ऑप्शन पे आ जाते हैं, ठीक है। तीसरा ऑप्शन क्या कहता है अब यहाँ पे हमारा, तीसरा ऑप्शन हमें यहाँ पे कह रहा है, एक सेकेंड रुकिएगा, एक मिनट रुकिए यहाँ पे, हाँ तीसरा ऑप्शन क्या कह रहा है यहाँ पे, तीसरा ऑप्शन कह रहा है nine divided by sixty four minus two into six. अब ये गिवन है। अब नाइन डिवाइड क्या कर रहा है, प्लस को रिप्रेजेंट कर रहा है, माइनस रिप्रेजेंट कर रहा है मल्टीप्लीकेशन को, मल्टीप्लीकेशन कर रही है यहाँ पे डिवीजन को। अब इसको कैसे करेंगे, इस तरीके से लिख लेते हैं, अपॉन सिक्स वन अपॉन थ्री। अब ये भी सिक्सटी फोर जो है थ्री से नहीं जाता है, डेसिमल में आपको मिलेगा, और नाइन है यहाँ पे एक इक्वेशन में जो आपको आंसर है वो फिफ्टी फोर मिल रहा है, तो ये भी ऑप्शन आपका सही नहीं होगा। फर्स्ट ऑप्शन आंसर है, तीन एलिमिनेट हो गए, आप सीधा भी मार्क कर सकते हैं, एक बार चेक करने के लिए कर लेते हैं। Eight divided by forty four minus five plus twenty five, divide हमारा रिप्रेजेंट कर रहा है प्लस को, माइनस हमारा रिप्रेजेंट कर रहा है मल्टीप्लीकेशन को, प्लस हमारा रिप्रेजेंट कर रहा है माइनस को। करके देखते हैं, पांच चार बीस, पांच चार बीस, दो सौ बीस प्लस आठ यानी कि दो सौ अट्ठाईस माइनस पच्चीस, ये हमें दे जाएगा दो सौ तीन। दो सौ तीन गिवन है, बिल्कुल सही गिवन है आंसर। टाइम कंज्यूमिंग होते हैं ये क्वेश्चंस। इन क्वेश्चंस को देखो, फ्री के नंबर तो हैं, टाइम अब कैसे टाइम बचा, देखो मैं अभी ये क्वेश्चन कर रहा हूँ, एक डेढ़ मिनट मुझे लग रहा है कि मुझे भी इस क्वेश्चन को करने में लगा, लेकिन अभी मैंने, आपने देखा होगा मैंने बहुत सारी क्वेश्चंस में जो वो है ना कैलकुलेशन, उसको स्किप किया।
अभी ये एग्जामिनर ये क्वेश्चंस डालता ही इसीलिए है कि आप इसमें कितना टाइम इन्वेस्ट करोगे। पेपर में आप लोगों को बता रहा हूं, ये क्वेश्चन अगर आपको दिखते हैं, अगर आपको इस तरीके के दिखते हैं, आप इसको अटेम्प्ट करें। अगर आपकी कैलकुलेशन स्पीड कम है उसको बढ़ाने की कोशिश करें, क्योंकि आपको at the end of the day symbolic operations में सिंबॉलिक ये जो है सिंबल्स को हटाना है, ऑपरेशंस एग्जैक्ट बनाने हैं, फिर इसको सिंप्लीफाई ही करना होता है। अब आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। एक और क्वेश्चन ऐसा देखते हैं मिलता जुलता। अब देखो यहाँ पे क्या कहा गया है, यहाँ पे हमें कहा गया है, किस तरीके से कहा गया है क्वेश्चन में, इसमें ए को कहा गया है कि प्लस है, बी को कहा गया है माइनस है, सी को कहा गया है मल्टीप्लीकेशन है और डी को कहा गया है डिवीजन है। वही अप्रोच करेंगे, इसी सीक्वेंस में इसको चलाएंगे। एट ए यानी कि एट प्लस एट, पहले ऊपर लिख लेते हैं पूरी equation, eight A eight B eight C eight. ये ए रिप्रेजेंट करता है प्लस को, बी रिप्रेजेंट करता है माइनस को और सी रिप्रेजेंट करता है मल्टीप्लीकेशन को। यहां तक क्लियर है। अब सबसे पहले एट इंटू एट सिक्सटी फोर, अब ये माइनस में है और ये एडिशन में होगा, आठ प्लस आठ सोलह माइनस सिक्सटी फोर क्या आ जाएगा, माइनस में फोर्टी एट। और बाय चांस यही हमारा सही है। देखो जब आपको आंसर मिल गया, ऊपर वाले चेक करने की जरूरत नहीं है पेपर में। क्लियर है यहां तक? करना सेम तरीके से है, टाइप्स अलग अलग आती हैं। अभी तक हम लोगों ने जो टाइप्स को डिस्कस किया है, पहली टाइप हम लोगों ने क्या देखी थी, पहली टाइप आ जाती है बेसिक, जिसमें आपको इक्वेशन दी होगी, उसमें आपको डालना है और आपको सही आंसर निकाल देना। दूसरी टाइप जो सबसे ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग है मेरे हिसाब से, वो ये आती है जब इसमें आपको चार अलग अलग इक्वेशन दी जाती है और पूछा जाता है कि इनमें से बताओ कौन सी इक्वेशन करेक्ट है। यहां तक क्लियर है? अगर क्लियर है तो बहुत अच्छी बात है। अब नेक्स्ट पे आ जाओ। नेक्स्ट में क्या कहा गया, देखो जो बच्चे वीडियो देख रहे हैं वीडियो पॉज कर दो, एक बार इसको खुद सॉल्व करो, फिर वीडियो प्ले करना, और आप लोग जो भी भी क्लास देख रहे हैं आप लोग इसको फॉरवर्ड करके सीधा आंसर चेक करना, ठीक है। क्या कहा गया है, टी रिप्रेजेंट कर रहा है मल्टीप्लीकेशन को, यू रिप्रेजेंट कर रहा है माइनस को, एक्स मल्टीप्लाई कर रहा है रिप्रेजेंट डिवीजन को, और डब्ल्यू रिप्रेजेंट कर रहा है आपका प्लस को। यहां तक ठीक है। इक्वेशन क्या है, इक्वेशन है फिफ्टी, ये एक्स है, ठीक है, X two W twenty eight T four, इस तरीके से इक्वेशन दी बनोगी। अब एक्स क्या रिप्रेजेंट कर रहा है डिवीजन को, fifty divided by two bracket है, डब्ल्यू कर रहा है प्लस को ट्वेंटी एट, टी क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, टी कर रहा है मल्टीप्लीकेशन को इंटू फोर। अब ये डिवाइड करोगे क्या आ जाएगा, पच्चीस प्लस, क्यों पहले क्योंकि ब्रैकेट है, ब्रैकेट दोनों सॉल्व होंगी, चार आठ बत्तीस, आठ चार आठ एक सौ बारह और पच्चीस एक सौ सैंतीस, ये आपका आंसर। क्लियर है? ये तो अभी तक हमने लोगों ने एक चीज देखी। अब देखो कई बार क्या होता है, कई बार ना एग्जामिनर बहुत चालाकी करता है, वो आप लोग क्या करोगे, आप लोग ये देखो जो इक्वेशंस हमें गिवन है ना यहाँ पे, ये चारों की चारों इक्वेशन सेम है।
अब कई बच्चे क्या करते हैं, पहले ऑप्शन नंबर डी को करेंगे, फिर सी को करेंगे, फिर बी तक आएंगे, फिर ए तक आएंगे। देखो बेवकूफ़ी यही होती है हम लोगों को ना, थोड़ा सा ना अपना जो माइंड है, मैंने आपको एक पहली चीज बताई थी, सबसे पहला rule common sense. Common sense क्या है, इस इक्वेशन को अगर हम सही कर लेंगे ना, जो भी हमें आंसर मिलेगा वो जिसके सामने लिखा है वो हम उसको आंसर मार्क कर सकते हैं। अब करके देख लेते हैं ये क्वेश्चन। अब मैं आपको अपने तरीके से करके बताऊंगा कि पेपर में जब मेरे सामने ये क्वेश्चन आएगा तो मैं इसको किस तरीके से करता हूं, और मैं एक्सपेक्ट करता हूं प्रैक्टिस करके आप भी इस लेवल को मैच कर दें। देखो क्या कहा गया है, माइनस होगा डिवीजन, प्लस होगा आपका subtraction, division stands for multiplication, multiplication stands for addition, ये कहा गया है। इक्वेशन क्या है, सत्तर माइनस दो प्लस चार डिवाइडेड बाय पांच इंटू छः, माइनस क्या हो जाएगा आपका सत्तर अपॉन दो क्योंकि डिवाइड है, प्लस क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे प्लस हो जाएगा माइनस चार, डिवाइड हो जाएगा आपका मल्टीप्लाई, और मल्टीप्लाई हो जाएगा आपका प्लस छः। यहां तक क्लियर है, ये इक्वेशन बनेगी। अब इसको आगे फर्दर सॉल्व करो, पैंतीस माइनस बीस प्लस छः, पैंतीस छः इकतालीस माइनस बीस इक्कीस, किस इक्वेशन में इक्कीस, इस इक्वेशन में आंसर खत्म। ये स्पीड आप लोगों को भी चाहिए, इस तरीके की प्रैक्टिस आप लोग करोगे तो इसको आसानी से कर सकते हो, क्योंकि ये बहुत इजी चैप्टर्स में हम लोग कंसीडर करते हैं, ये डिफिकल्ट चैप्टर नहीं है। इसमें करने का तरीका जो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आप लोगों को बताता हूँ कि रीजनिंग में कई बार बच्चे जब टाइम बचाने के लिए चीज़ों को करते हैं तो वो गलती करने के चांसेस रखते हैं। मैं रीजनिंग को मैंने कभी किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट से नहीं पढ़ा हुआ, ये जितनी चीज़ें हैं ये सारी रॉ है, मेरी खुद की बनाई हुई है जो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। आप इसको टाइम दस सेकेंड एक्स्ट्रा दे दो, गलती का चांसेस इसमें बहुत कम हो जाता है। और ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, इसको यहाँ पे हटा देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। देखो सेम क्वेश्चन है, उसी की तरीके का मिलता जुलता है, इसको आप लोग होमवर्क नोट करो, ठीक है। इक्वेशन में डालोगे आप लोगों को यहाँ से आंसर मिल जाएगा, या फिर करना तो एक बार ही हम लोग यहाँ पे साथ में ही करके देख लेते हैं। अगर आपका माइनस जो है वो क्या रिप्रेजेंट करता है, डिवीजन को रिप्रेजेंट करता है यहाँ पे, प्लस जो है आपका रिप्रेजेंट करता है मल्टीप्लिकेशन को, डिवीजन का साइन आपका करता है यहाँ पे सब्ट्रैक्शन को, और मल्टीप्लाई का करता है यहाँ पे एडिशन को। लाइंस को पढ़ा और उसको उसी सीक्वेंस में लिख दिया। अब इक्वेशन सेम है? नहीं, सेम नहीं है। हाँ ये तो सेम है, बट यहाँ पे क्या चेंजेस है, यहाँ पे ये जो सिंबल्स है ना वो अलग अलग है, तो आपको इसको इसी सीक्वेंस में चेक करना पड़ेगा, आपको इसी रेशो में ऐसे ही चलाना पड़ेगा। आप करके देख लेते हैं। पहले क्या गिवन है, nineteen divided by five plus four minus two divided by four, और पूछा गया क्या ये बीस के बराबर है या नहीं। करके देख लेते हैं। उन्नीस माइनस पांच, प्लस का साइन क्या है यहाँ पे, प्लस का साइन है मल्टीप्लीकेशन ऑफ फोर, माइनस का साइन क्या है यहाँ पे डिवीजन ऑफ टू, और डिवीजन का साइन क्या है माइनस फोर। करके देख लेते हैं। उन्नीस minus five into four upon two, पहला क्योंकि डिवीजन होगा, ठीक है। कई बार बच्चे पांच चार बीस अपॉन दो कर देते हैं, आएगा वैसे भी आपका वही, मगर सीक्वेंस में चलानी है चीजें। दो से गया उन्नीस माइनस दस माइनस चार, उन्नीस माइनस चौदह, ये आ गया आपका पांच, पांच है बीस गिवन है, यानी कि ये गलत है।
क्लियर है यहां तक? नेक्स्ट पे आओ। इसमें आपको हर एक में ये सबसे ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग है। जब मैं पेपर देता था स्टार्टिंग वाली आपको अगर क्वेश्चन दिख जाएंगे ना पहली टाइप के, वो बहुत जल्द जल्दी हो जाते हैं। 19 divided by 5 plus 4 minus 2 multiply by 4। अब इसको क्या करेंगे, इसको वही करेंगे, मल्टीप्लाई का साइन है माइनस का, प्लस का साइन है आपका मल्टीप्लीकेशन ऑफ 4, माइनस का साइन है आपका यहाँ पे डिवीजन का ऑफ 2, और मल्टीप्लीकेशन का साइन क्या था प्लस प्लस 4। वैसे तो इसका वही है जो हम लोगों ने अभी किया था, ये आ जाएगा आपका minus five into two plus four, उन्नीस माइनस दस प्लस चार, ठीक है, उन्नीस चार तेईस माइनस दस तेरह, क्या तेरह है? बिल्कुल है आंसर। ऊपर वाले चेक नहीं करने, इतना कॉन्फिडेंस खुद पे रखना, ठीक है। ये एक बेसिक अप्रोच है, आप लोगों को बहुत फायदा देगी। नेक्स्ट पे आ जाओ, नेक्स्ट पे आओ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की टाइप को देख लेते हैं। सेम अभी मिलती जुलती करी है, इसको आप लोग एज अ होमवर्क ट्रीट करो, इस क्वेश्चन को होमवर्क रखो क्योंकि इजी है। अभी इसी वीडियो में जब तक मैं बाकी क्वेश्चंस करवाऊंगा ना, इसको पॉज करो वीडियो को, इसको सॉल्व करके नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर लिख देना, ये आप लोगों का काम है। मल्टीप्लीकेशन क्या कर रही है, माइनस को प्लस कर रहा है यहाँ पे, मल्टीप्लीकेशन को माइनस कर रहा है यहाँ पे एडिशन को, और आप लोगों को बोला तीन ही सिंबल यहाँ पे इस वक्त दिए हैं, करके देख लो। बारह प्लस का साइन करेगा मल्टीप्लाई, थ्री मल्टीप्लाई का साइन क्या कर रहा है यहाँ पे माइनस वन, प्लस का साइन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है मल्टीप्लीकेशन, माइनस का साइन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है वन। ये मैंने ऐसे लिखा है, आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को पहले इक्वेशन उतारनी है फिर इस चीज को करना है, क्योंकि सबसे ज्यादा गलती के चांसेस इसी केस में होते हैं, ठीक है। अब फर्दर सॉल्व करो, सबसे पहले होगी bracket solve into two into four plus one, four into two eight twelve ninety six, twelve eight ज़ा ninety six plus one ninety seven, option है, बिल्कुल है आंसर। समझ आएगा आई होप इसमें, क्योंकि इतना समझाने वाली कोई चीज नहीं है, बेसिक सिंप्लीफिकेशन पे ही सारी चीजें चलेंगी, लेकिन सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन में गलती कहाँ पे होती है वो मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। आ, ये भी जो क्वेश्चन है ये रिपीट हुआ है यहाँ पे। ये क्वेश्चन आप लोग इस क्वेश्चन को होमवर्क मानो, क्योंकि सारे होमवर्क मैं ही कर दूंगा तो करोगे क्या। ये होमवर्क है, इसको नोट करना। एक लास्ट टाइप जो टाइप थर्ड आती है, अब इसमें क्या होता है, इसमें ना एग्जामिनर आपको सिर्फ ये दे देगा, आपको इक्वेशन दी जाएगी 24 something 4 something 5 something 4, ठीक है। एक गाना भी आया था पहले टेल मी समथिंग करके, वैसा ही एक आपको यहाँ पे दे दिया जाएगा और आपको पूछा जाएगा कि बताओ कौन से ऑपरेशंस यहाँ पे अगर हम इस एस्ट्रिक की जगह रखेंगे तो हमारा आंसर सही आएगा।
करने का तरीका क्या है, अब ऐसा तो है नहीं कि हम रैंडमली उठाएंगे, इसी सीक्वेंस में इन चीजों को उठाओ और करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। सबसे पहली चीज 24 is equal to 4 plus 5 multiply by 4। अब यहां पे क्या है, मैंने इसको उठाया, पहले एस्ट्रिक में इक्वल टू, फिर प्लस, फिर मल्टीप्लीकेशन। 5 4 क्या हुआ 20 और 4 24। पहली चीज यहां पे, ये तो यहां पे ही हो गया, सॉरी सॉरी एक सेकेंड, ओके हाँ, पांच इंटू चार बीस प्लस चार चौबीस, यहाँ पे आपका आंसर आ गया। तो ये पहला क्वेश्चन था, इसका आंसर भी आपका इस तरीके से निकल आएगा। यहाँ पे मुझे थोड़ी सी कंफ्यूजन लग रही है, मुझे एक सेकेंड ऑप्शन नंबर बी को भी अगर चेक करने दो तो चार इंटू पांच प्लस चार, हाँ ये देखो इसमें क्या है, इसमें दोनों ऑप्शन से आपका आंसर सेम आएगा, लेकिन समझने के लिए ये चीज थी, समझ आ गया तो बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, दोनों से आंसर आपका सेम आएगा वैसे तो, बट एक और क्वेश्चन देखते हैं। टाइप डिस्कस करनी थी, टाइप आपको बता दी है, हाँ इस पे आ जाओ। अब इस केस में क्या है, <coughs> सॉरी, इस तरीके से चीजें गिवन है, आपको सिंबल्स फाइंड करने हैं। हमें नहीं पता कि इक्वल टू सिक्स है, इक्वल टू नाइन है, क्या है, वो हमें ये बताएगा। अब क्या कहा गया है, nine multiply by three plus three minus three is equal to six. ये इक्वेशन आप हमें बताना सही है नहीं। नाइन थ्री ज़ा twenty seven plus three, thirty minus three twenty seven, six है नहीं है, ये गलत है। ठीक, समझ आ गया ये करना कैसे है, क्योंकि जब प्रैक्टिस सेट दूंगा तब आपको चीजें समझ आ जाएंगी। इसमें आ जाओ नेक्स्ट केस में, मैंने उसको क्यों मिटाया, एक सेकेंड। अब नेक्स्ट में क्या कहा गया है, nine minus three plus three plus three is equal to six. अब यहाँ पे सामने एक चीज देखने को मिल रही है, नौ तीन बारह, तीन पंद्रह माइनस तीन बारह होता है, छह तो होता नहीं, तो ये भी आपका गलत है। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट ऑप्शंस क्या कह रहे हैं, प्लस यानी कि nine plus three minus three into three is equal to. अब यहां पे देखो क्या है, अब यहां पे बच्चा क्या करता है मैं आपको बताता हूं, नौ तीन बारह माइनस तीन, नौ और इंटू तीन सत्ताईस, गलत, ऐसा नहीं है। हमें जो ये है ना बॉड मास, इसको नहीं भूलना है जल्दबाजी के चक्करों में बिल्कुल भी। सबसे पहला स्टेप क्या आता है, मल्टीप्लीकेशन नाइन, ठीक है, यहां पे समझ आया, पहला पॉइंट समझ आया आपको क्या कहा गया था यहां पे। इसके बाद नाइन और ये नाइन कैंसिल आउट, तीन बचा, छह नहीं है ये भी। आ जाओ नेक्स्ट पे, ऑप्शन नंबर ए सही है, इतना तो कंफर्म हो चुका है क्योंकि तीनों ऑप्शन हमारे गलत हो गए हैं। करके देख लेते हैं, nine divided by three multiply by three minus three is equal to six. अब बॉड मास है nine upon three into three minus three, cancel out, nine minus three is equal to six.
Is equal to six. Option number A आपका सही आंसर है। समझ आया? ये जो ये टाइप्स है ना, ये सबसे ज्यादा दिमाग खराब करने वाली टाइप्स आ जाती हैं। अब यहाँ पे आपको क्या है, यहाँ पे आसानी दे दी है, इज इक्वल टू जीरो बोला है, और आपको ये भी क्या देता हूं मैं होमवर्क के तहत। तो ये था हमारा आज का चैप्टर। पूरे के पूरे जो तीन टाइप्स इसमें बनती हैं, तीन अलग अलग तरीके के क्वेश्चंस बनते हैं, हम लोग हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कस किया है। मैं एक अलग से पीडीएफ आप लोगों को दे दूंगा जिसमें पंद्रह बीस क्वेश्चंस होंगे ताकि आप प्रैक्टिस कर सको। एक टेस्ट आप लोगों को मैं दे दूंगा जिसमें आप लोगों को टाइमर के साथ चीज़ों को करने में वो हो कि आप प्रैक्टिस को टाइमर के साथ कर सके। अनलिमिटेड अटेम्प्ट इसको मैं कर दूंगा जिस भी कोर्स में आप लोगों को ये ऐड करूंगा। तो आप लोगों को ये चीज़ समझानी थी अभी के लिए। जो बच्चों को मैंने कहा है कि आप लोग रीजनिंग मेरे भरोसे रखें, ऐसा नहीं है कि मैं आपकी रीजनिंग को लेकर भूल चुका हूँ। आपका पूरा का पूरा सिलेबस मैंने आपको बोला है कि हम लोग करवाएंगे और मैं पूरे सही तरीके से आपको हर एक चीज़ करवाऊंगा। जो अपना एक्सपीरियंस है वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो ये था आपका सिंबॉलिक ऑपरेशंस। आई होप आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। अगर लेक्चर पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें। अगले एक ही लेक्चर में अब आप लोगों को ट्रेंड्स जो है वो हम करवा देंगे। ये सारे लेक्चर जितने भी आप लोग देख रहे हैं ना सेकंड पार्ट में, ये सिंगल लेक्चर वाले चैप्टर्स है। जैसे पहले क्लासिफिकेशन में अलग अलग टाइप्स आ जाती है, इसमें ऐसा नहीं है, इसमें सिंगल आप लोगों की चीजें चलेंगी। अगला लेक्चर हम लोग करेंगे ट्रेंड्स पे, फिर space orientation, space visualisation, Venn diagram, ये सारा मैं आपको सीक्वेंस में करवाऊंगा। तो आई होप आपको लेक्चर पसंद आया है। अगर आप लोगों को कंप्लीट चाहिए, आप लोग हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप लोग हमारी ऐप की रेटिंग अच्छी करवाते हैं तो हम लोग आप लोगों के लिए टेस्ट, जो ये टॉपिक टेस्ट है, फ्री में हम लोग आपको अवेलेबल करवा देंगे। Okay guys, bye bye, take care, all the best. मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाजत। Have a nice day, bye bye, take care.